हेलो स्टूडेंट, मुख्य परीक्षा संग्राम सीरीज के अंतर्गत आज हम फिलॉसफी में वेस्टर्न फिलॉसफी का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं, जहां से आपके दो नंबर, चार नंबर और आठ, इवन पंद्रह नंबर के प्रश्न पूछे जाने की संभावना है। यदि आप पूर्व में आए हुए प्रश्नों को देखें तो एक प्रश्न आपको हर साल लगभग दिखाई देगा और वो प्रश्न है, मैं सोचता हूं इसलिए मैं हूं। I think therefore I am, यानी मैं सोचता हूं इसलिए मैं हूं, एक फेमस कोटेशन है। तो I think therefore I am, इसको आप देखेंगे कि ये एक बार आठ नंबर पे तो एक बार पंद्रह नंबर पे पूछा है। तो आज हम इसी प्रश्न पे चर्चा करेंगे। साथ ही साथ वेस्टर्न फिलोसफी की जो दो मुख्य ब्रांच हैं उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। तो आज की क्लास का जो मेन मोटिव है वो इसी प्रश्न का एक सही उत्तर, एनालिटिकल उत्तर पे पहुंचना है। और ये जो स्टेटमेंट है, is a very famous western philosopher, वो है आपकी रेने डेकार्ट। तो ये जो कोटेशन है ये डेकार्ट का ही स्टेटमेंट है और आज हम इसको cgpsc के अनुरूप कैसे लिखा जाएगा हम इसको देखेंगे। सबसे पहले हम जब वेस्टर्न फिलॉसफी शुरू करते हैं तो ये जानना बेहद आवश्यक है कि जो वेस्टर्न फिलॉसफी की शुरुआत हुई है वो एक वर्ड से हुई है और ये वर्ड पूरा वेस्टर्न फिलॉसफी में आपको लास्ट तक मिलेगा और वो शब्द है प्रत्यय, या वो शब्द अंग्रेजी में बोलते हैं उसको क्या, आइडिया, जिसको हम विचार भी कह सकते हैं, परंतु फिलॉसफी वर्ड में आप इसको प्रत्यय कहेंगे। इंग्लिश में इसके लिए एक वर्ड है क्या, आइडिया। कहीं कहीं पर इसे विज्ञान भी कहा जाता है। यहां पर विज्ञान का मीनिंग साइंस नहीं, विज्ञान का मतलब है आपके विचार, आपके थॉट्स, राइट। तो प्रत्यय या आइडिया इस शब्द पे आएंगे और इसकी पहली चर्चा इस प्रत्यय की और इसके आधार पर जो सिद्धांत बनाया वो बहुत ही प्रसिद्ध दार्शनिक हैं और वो है प्लेटो। तो प्लेटो है, एरिस्टोटल है, अरस्तु है, इन लोगों ने इस पर चर्चा की और इनके द्वारा जो फिलॉसफी दिया गया उसको हम लोग प्रत्ययवाद कहते हैं।
आइडियलिज्म। ठीक है, अभी होता क्या है इसको समझिएगा। तो प्रत्ययवाद का मतलब यह है कि संसार में केवल सत्ता, the only existence, यानी हम जो कुछ भी देख रहे हैं वो सत्ता केवल इन प्रत्ययों की सत्ता है। यानी प्रत्ययवाद यह मानता है कि जो एग्जिस्टेंस है, जो सत्ता है, वो केवल प्रत्ययों की है। और इसे बनाया था आपके प्लेटो ने, इसी को फॉलो किया अरस्तु ने। तो जिन लोग ये मानते हैं कि सत्ता केवल प्रत्यय की है, प्रत्यय नहीं तो कुछ भी नहीं है ना, तो आइडिया को फोकस करते हैं, तो उसे हम कहते हैं आइडियलिज्म, प्रत्ययवाद। पर हमारे आज की क्लास की चर्चा प्रत्ययवाद पे नहीं, हमारी चर्चा इस प्रत्यय पर है, इसलिए इसको बताना आवश्यक था कि प्रत्यय मतलब आइडियाज इन your minds. तो अब इसी प्रत्यय के ओरिजिन के आधार पर हम लोग इसे दो कैटेगरी में डिवाइड करेंगे, समझिएगा। तो प्रत्यय की उत्पत्ति के आधार पर इसकी दो कैटेगरी है। एक वह वर्ग जो ये मानता है कि सारे प्रत्यय, सारे आइडिया जन्मजात हमारे बुद्धि में होते हैं, उससे हम लोग बुद्धिवाद कहते हैं, ठीक है, रैशनलिज्म कहते हैं इसको इंग्लिश में। तो यह विचारधारा यह मानती है जितने भी प्रत्यय हैं, all the ideas in are our mind by birth, यानी सारे प्रत्यय जन्म से हमारे बुद्धि में होते हैं, ऐसा इनका मानना है। और इसका जस्ट ऑपोजिट जो विचारधारा है उसे हम कहते हैं अनुभववाद। और पूरा वेस्टर्न फिलोसफी इसी पर ही आपका बेस्ड है। एम्पिरिज्म, रैशनलिज्म एंड एम्पिरिज्म, ये दो वर्ड हैं, बुद्धिवाद एवं अनुभववाद। तो पहले हम इनमें डिफरेंस देखेंगे, फिर हम डेकार्ट के उस स्टेटमेंट पे आएंगे। तो बुद्धिवाद और अनुभववाद है क्या, और ये दोनों का जो डिफरेंस है वो ऑन the basis of आपका आइडिया है, यानी दोनों ही प्रत्यय को मानते हैं, प्रत्ययवाद का समर्थन करते हैं, सपोर्ट the idealism, पर दोनों में कुछ डिफरेंस है। ये जो बुद्धिवाद है इसकी खास बात यह है अभी आप देखेंगे ये जो कॉन्सेप्ट आया है बाय बर्थ, तो इनका मानना है कि जो प्रत्यय हैं वो जन्मजात होते हैं, इनेंट है, बाय बर्थ होते हैं। और ये जन्मजात हमारे कहां है? बुद्धि में, हमारे माइंड में। तो इनका ये मानना है कि जितने भी प्रत्यय हैं, आइडियाज हैं, वो सब बाय बर्थ हैं। और जो अनुभववाद है वो इसका उल्टा बोलेगा कि कोई भी प्रत्यय इनेंट नहीं है, जन्मजात नहीं होते, बल्कि वो अनुभव द्वारा प्राप्त किए जाते हैं, अर्थात एक्सपीरियंस बेस्ड हैं। यानी इनका ये कहना है तो दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं। और ऐसा इसलिए कि जो बुद्धिवाद है इसका ओरिजिन गणित से हुआ है, मैथमेटिक्स से। तो मैथ्स की तरह ये लोग चाहते थे कि जो जितना भी नॉलेज है वो बिल्कुल अनडाउटफुल हो, बिल्कुल जैसे कि गणित होता है। और ये जो अनुभवजन्य है इनका जो बेस है वो आपका साइंस है। That's very important. तो ये लोग मैथ्स को फॉलो करते हैं, जैसे मैथ्स के थ्योरम होते हैं, यूनिवर्सल होते हैं, वैसे ये लोग चाहते हैं कि फिलॉसफी भी वैसा ही हो जाए। और इसके लिए ये वो मानते हैं कि सारे आइडियाज इनेंट हैं, पहले से हमारे बुद्धि में है। इनका मानना है जो अनुभववादी है, नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, हम जो भी आइडियाज जनरेट करते हैं वो हम अपने सेंस एक्सपीरियंस से, अपने इंद्रिय अनुभव से प्राप्त करते हैं, और ये फॉलो करते हैं साइंस को। इससे एक ये फायदा होगा कि जो बुद्धिवाद है इससे हमें सार्वभौमिक तथ्य मिलेंगे, कॉन्सेप्ट मिलेंगे, यूनिवर्सल रहेगा ये। अब चूंकि अनुभववाद बेस्ड ऑन एक्सपीरियंस है तो यहां पर आपको सार्वभौमिकता नहीं मिलने वाली।
पर एक चीज मिलेगी वो है नॉवेल्टी, अर्थात यहां पर ज्ञान में नवीनता होगी, क्योंकि एक्सपीरियंस बेस्ड है, इसलिए इसमें नए नए ज्ञान की संभावनाएं रहेंगी, प्रोबेबिलिटी रहेंगी। तो यहां पर आपको यूनिवर्सल अप्रोच तो नहीं मिलेगा, पर in the novelty in your knowledge that you get. तो यहां पर आपको ज्ञान में नवीनता प्राप्त होगी, यहां पर आपको ज्ञान में सार्वभौमिकता प्राप्त होगी। तीन तीन चार बिंदुओं पर आप समझ सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो बुद्धिवाद है, रैशनलिज्म है, it's based on the approach of maths. ये गणित के अप्रोच पर आधारित है। जिस प्रकार गणित में टू प्लस टू फोर होता है and it's an universal truth, ऐसे ही फिलॉसफी में भी जो आपके सिद्धांत हैं, डॉक्ट्रिन है, वो भी सार्वभौमिक होना चाहिए, ऐसा इनका मानना है, जस्ट लाइक अ मैथ्स। पर जो अनुभववादी हैं उनका यह मानना नहीं, इट्स ये पॉसिबल नहीं है कि सारे प्रत्यय इनबिल्ट हैं पहले से। इन प्रत्ययों को हम ग्रहण करते हैं अपने इंद्रिय अनुभव से, सेंस कॉन्टेक्ट से, इसलिए ये यूनिवर्सल तो नहीं होंगे, बट एक फायदा ये रहेगा कि इसमें नवीनता होगी, नए नए चीजों की खोज होगी। जैसा आप देखते हैं साइंस में हमेशा कुछ ना कुछ नया खोजा जाता है, पर मैथ्स में ये ट्रेडिशनल होता है, ऑर्थोडॉक्स होता है। तो खास बात यह है कि इसमें किसी प्रकार का डाउट नहीं होता, ये अकाट्य होते हैं, यानी कोई भी इस सत्य को काट नहीं सकता कि दो और दो चार होते हैं। तो दोनों का अपना इंपॉर्टेंस है। और cgpsc में अगर आप देखें तो आपको यहां पर तीन तीन फिलोसफर पढ़ना है, अर्थात बुद्धिवाद के अंतर्गत आप अध्ययन करेंगे तीन फिलोसफर का। इनमें से एक है आपका रेने डेकार्ट, एक है आपका स्पिनोजा और एक है आपका बर्कले। अनुभववाद के अंतर्गत आप पढ़ेंगे तीन फिलोसफर। पहला है जॉन लॉक है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। दूसरा आपका, एक minute, it be correct, just a second, he is not a Berkeley, ये लाइबनिज है, here the Berkeley. तो यहां पर जो डेकार्ट है, स्पिनोजा है, लाइबनिज है, ये फॉलो करेंगे रैशनलिज्म, और John Locke, Berkeley and the David Hume ये फॉलो करेंगे आपका इंपिरिसिज्म अर्थात अनुभववाद को। ये बिल्कुल important, that's difference between their approach. तो बुद्धिवाद, rationalism is based on the maths approach which considered the philosophical point of view that the knowledge should be universal truth any undoubtful. That's why they considered कि all the ideas are innate, अर्थात सभी प्रत्यय क्या होते हैं, जन्मजात। इसी प्रकार जो अनुभववाद है ये इसका ऑपोजिट कहते हैं। वो कहते हैं नहीं, हमारा सारा ज्ञान जो है है ना, वो प्रत्ययों पर आधारित है, बेस्ड ऑन आइडियाज, पर आइडिया इनेंट नहीं है, जन्मजात नहीं। इन्हें हम प्राप्त करते हैं अपने इंद्रिय अनुभव से। इनमें आपको यूनिवर्सल अप्रोच तो नहीं मिलेगा, पर एक खास बात है कि आपको नए नए ज्ञान की संभावनाएं वो आपको अनुभववाद में मिलती है। तो ये आपका अनुभववाद और बुद्धिवाद में अंतर है, और यही बेस है पूरे वेस्टर्न फिलोसफी का। अब हम चर्चा करेंगे इसी रैशनलिस्ट बुद्धिवादी एक दार्शनिक, वो है आपका डेकार्ट। अब हम आते हैं अपने प्रश्न पर, कैसे लिखा जाएगा इसको देखिए। तो आप डेकार्ट के अंतर्गत यहां पर दो प्रश्न बनते हैं। एक है मेथड ऑफ डाउट, संदेह की पद्धति, और एक है मैं सोचता हूं इसलिए मैं हूं। तो ये है मेथड ऑफ डाउट और ये है I think therefore I am. तो ये दो प्रश्नों को एक साथ में कराऊंगा, और यहां पर ये आठ आठ नंबर के दो प्रश्न हैं और पूरा पूछा तो ये पंद्रह नंबर पे है। तो कुछ इस प्रकार पढ़ना है, जानना है कि कुछ भी पूछे डेकार्ट से लिखना क्या है ये सीखिएगा। तो मेथड ऑफ डाउट है ना, तो सबसे पहले जब आप डेकार्ट को लिखें तो आपका आंसर स्टार्ट कहां से होना चाहिए, वो इस मेथड को क्यों ला रहे हैं, और लास्ट वो अपने कॉन्क्लूड मैं सोचता हूं इसलिए मैं हूं, यानी I think therefore I am तक पहुंचे कैसे, समझिएगा इसको। तो आप अपने उत्तर लेखन का प्रारंभ जैसे आप डेकार्ट लिखते हैं, सबसे पहले यह बताएं कि यह एक बुद्धिवादी दार्शनिक है, बुद्धिवादी है, रैशनलिस्ट है।
ये फॉलो करते हैं रैशनलिज्म को। और बताएं ये ऐसा फॉलो करते हैं, उसके पीछे ये है कि सारे प्रत्यय इनेंट होते हैं, जन्मजात होते हैं। ये बताना पड़ेगा आपको कि डेकार्ट के अनुसार समस्त प्रत्यय जन्मजात हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि वो चाहते हैं कि जो फिलॉसफी है वो भी मैथ्स की तरह हो जाए। मैथ्स की तरह मतलब यूनिवर्सल हो जाए, अनडाउटफुल हो जाए, कंपलसरी अनिवार्य हो जाए। तो वो चाहते हैं कि फिलॉसफी भी मैथ्स की तरह हो, जो किसी भी तरीके से काटा ना जा सके। अब क्वेश्चन ये है कि ये होगा कैसे, फिलॉसफी मैथ्स के अप्रोच को कैसे फॉलो करेगा? तो इसके लिए डेकार्ट ले आते हैं the method of Cartesian या कार्टेशियन मेथड, जिसको cgpsc के पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग संदेह की पद्धति कहते हैं। तो डेकार्ट चाहते क्या हैं? डेकार्ट चाहते हैं कि दर्शन भी, फिलॉसफी भी मैथ्स की तरह हो जाए, वो यूनिवर्सल हो जाए, अनडाउटफुल हो जाए, कंपलसरी रिलेशन हो जाए, अनिवार्य हो जाए। और इसके लिए वो लेके आते हैं संदेह की पद्धति। बस इनकी चार पद्धति है इसके लिए, पर पहला जो पद्धति है वो है संदेह की पद्धति, the method of doubt. देखिए क्या कहते हैं, डेकार्ट यूरोप के रहने वाले हैं। ये बात हो रही है सेवनटीन सेंचुरी की, ठीक है। मैथमेटिक्स के प्रोफेसर हैं ये, मैथ्स, यही कार्टेशियन जो हम पढ़ते हैं मैथ्स में, इन्हीं की देन है। तो ये देखते हैं कि किसी भी ट्रुथ तक पहुंचने के लिए, सत्य ज्ञान तक पहुंचने के लिए सबसे पहले इंपॉर्टेंट है कि जो धर्म के क्षेत्र में, जो सोसाइटी में जो अंधविश्वास है उसे खंडित किया जाए।
देखो, एक हमारा लक्ष्य है कि हमको सही ज्ञान प्राप्त करना है, और दूसरा प्रॉब्लम यह है कि सोसाइटी में, हमारे धर्म में बहुत सारी गलत धारणाएं भी प्रचलित हैं, तो उन गलत चीजों को हम दूर कैसे करेंगे, उसके लिए वो लेके आते हैं मेथड ऑफ डाउट। वो कहते हैं कि कोई भी विचार हो, एनीथिंग एल्स, कोई भी थॉट हो, कोई भी फैक्ट हो, ठीक है, तो आप उसे तुरंत स्वीकार ना करें, मत करिए एक्सेप्ट, आपको स्वीकार नहीं करना है तुरंत। तो डेकार्ट मेथड ऑफ डाउट में कह रहे हैं कि कोई भी विचार है, फैक्ट है, आपको उसको स्वीकार नहीं करना है, तुरंत एक्सेप्ट नहीं करना है, आपको उस तथ्य और विचार पर अब करना है संदेह, डाउट। जैसे मैंने कहा कि मैं ईश्वर हूं, तो आप इस बात को स्वीकार नहीं करेंगे, आप मेरे इस स्टेटमेंट पर लगाएंगे क्वेश्चन मार्क, आप करेंगे डाउट। और डाउट करने से फायदा यह है कि जो चीजें सही हैं वो सत्य के रूप में आ जाएंगी, और जो चीजें गलत है, अंधविश्वास है, वो अपने आप चला जाएगा। तो और यो कहते हैं कि संदेह करना है, और ये तब तक करना है जब तक उस तथ्य पर संदेह की संभावना है। यानी तब तक डाउट करिए जब तक डाउट आ रहा है। तो method of doubt continuous doubt process है, यानी आप किसी भी विचारधारा को, विचार को स्वीकार नहीं करेंगे, आप उस पर करेंगे संदेह, और संदेह तब तक होगा जब तक अगले संदेह की संभावना है। जब सारे संदेह दूर हो जाएंगे तो जितनी भी गलत धारणाएं हैं, अंधविश्वास है, खासतौर पे धर्म के क्षेत्र में, वो अपने आप खंडित हो जाएंगे। फिर हम जाएंगे इस वास्तविक ज्ञान के लिए, उस ट्रूथ की ओर। तो वास्तविक ज्ञान की प्राप्ति के लिए डेकार्ट लेके आते हैं संदेह की पद्धति। इससे वास्तविक ज्ञान नहीं मिलेगा, पर जो ज्ञान गलत है, जो गलत विचारधारा है, कम से कम वो तो खंडित होंगी। और यहां इस माध्यम से डेकार्ट ने उस समय में यूरोप में जो धर्म के क्षेत्र में जो अंधविश्वास था उसे दूर करने का प्रयास किया। तो संदेह की पद्धति के पीछे था धर्म के क्षेत्र में जो अंधविश्वास है, रूढ़ियां हैं, इनको समाप्त करना।
गलत प्रथाएं हैं। देखिए, धर्म को जानने के लिए धर्म में जो चीजें होती हैं इन सब चीजों को हटाना पड़ता है। तो अगर हम इन चीजों को डाउट कर करके क्लियर कर लें तो फिर हम अगले स्टेप में जाएंगे। तो वास्तविक ज्ञान के लिए सबसे पहले जो चीजें पहले से चली आ रही हैं, जो गलत है, उनको हम दूर कैसे करें? तो हम उन चीजों को स्वीकार नहीं करेंगे, हम उन पर डाउट करेंगे और तब तक डाउट करेंगे जब तक डाउट आता रहेगा। एक समय पर आपके सारे डाउट समाप्त हो जाएंगे तो फिर आप एक निर्णय पर आ पाएंगे और निर्णय ये होगा कि वो चीजें गलत थी, अंधविश्वास की चीजें थी। इससे धर्म का वास्तविक स्वरूप निकल के आएगा। डेकार्ट की फिलॉसफी में गॉड अर्थात ईश्वर का विशेष स्थान है। तो ये क्लियर कर लें कि वो धर्म का खंडन नहीं कर रहे हैं, धर्म में जो चीजें गलत हैं उससे मेथड ऑफ डाउट से वो खंडित करने का प्रयास कर रहे हैं। डेकार्ट ने स्पष्ट रूप से ईश्वर को स्वीकार किया है। ठीक है, तो ये हो गया मेथड ऑफ क्या, डाउट। अब ये तो हो गया गलत चीजें, और वास्तविक ज्ञान के लिए वो तीन मेथड और देंगे आपको। तो एक था आपका संदेह की पद्धति, जिसके माध्यम से जो चीजें गलत हैं वो दूर हो जाएंगी, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। फिर आप मूव करेंगे विश्लेषण की पद्धति पर, the method of analysis. फिर आप मूव करेंगे method of synthesis, and fourth the method of verification या परीक्षण की पद्धति कहते हैं। तो मेथड ऑफ डाउट ये आप समझ गए, इससे गलत धारणाएं जो चीजें होंगी वो हट जाएंगी। अब क्या करना है, अब जो प्रॉब्लम है आपके सामने उस समस्या को आप छोटे छोटे भागों में बांट लीजिए।
कोई भी प्रॉब्लम है उससे आप पहले काम करिए, छोटे छोटे भागों में बांटें, बांट लिया, फिर आप उसे सॉल्व करने का प्रयास करें और सॉल्व करें सरल से कठिन की ओर। देखिए ये बिल्कुल प्रैक्टिकल लाइफ की बात कर रहे हैं, जस्ट लाइक अ मैथ्स, कि अगर कोई बड़ा सा कोई प्रॉब्लम आता था तो हमें ये सिखाया गया कि बड़े से प्रॉब्लम को छोटे छोटे भागों में बांटो और जो इजी वाला हो उसको पहले अटेम्प्ट करो और इजी से आप टफ की ओर जाएं, सरल से आप जाएं कहां, कठिन की ओर, और उस रूप में उसे सॉल्व करिए। यानी यहां पर जो आपका अप्रोच होगा वो इजी टू टफ होगा। तो पहले आपने डाउट कर लिया, ठीक है, फिर आपने अपनी प्रॉब्लम को, जो समस्या है आपके सामने, उसको छोटे छोटे भागों में बांटा, फिर बांटने के बाद अब उसको आप सॉल्व करना चाह रहे हैं तो उससे आप जाएंगे सरल से कठिन की ओर। अब आप आएंगे एक कंक्लूजन पर, एक निष्कर्ष पर। पर डेकार्ट यहां पर आपको रोकेंगे, किसी भी निष्कर्ष के पहले, किसी भी कंक्लूजन के पहले एक बार जितने भी ऊपर के मेथड हैं इन्हें फिर से टेस्ट कर लिया जाए। जैसे हम लोग मैथ्स बनाते थे, कोई बड़ा सा होता था आपका समीकरण या इक्वेशन, जब हम उसको सॉल्व कर लेते थे तो आंसर लिखने से पहले हम एक बार ऊपर के सारे जो स्टेप होते थे उसको चेक करते थे। तो ये वही मेथड है कि आपको ऊपर के सारे जो मेथड है, जो अप्रोच है, उसे चेक करना है, और जब चेक कर लेंगे तब फिर आप आइएगा कंक्लूजन पर, तब आप आइएगा निष्कर्ष पर। और ये निष्कर्ष गणित की भांति बिल्कुल भी असंदिग्ध होगा, अनडाउटफुल होगा, और ये होगा आपका असंदिग्ध ज्ञान, जस्ट लाइक मैथ्स। तो ये है आपका डेकार्ट। तो क्या करना है, तो पहले आपको डाउट करना है, मेथड ऑफ डाउट है। डाउट कब तक, जब तक डाउट है, जब तक डाउट आना बंद ना हो जाए तब तक आप विचारों पर, थॉट पर करते रहें। इसका फायदा यह होगा कि इससे जो धर्म के क्षेत्र में, सोसाइटी में जो गलत विचारधाराएं हैं वो अपने आप साइड हो जाएंगी। फिर आप आएंगे मेथड ऑफ एनालिसिस में, फिर आप अपनी प्रॉब्लम को छोटे छोटे भागों में बांटेंगे। फिर अप्रोच होगा सिंथेसिस का मतलब सरल से कठिन की ओर, और इसके पहले कि आप कंक्लूजन पे आए एक बार ऊपर के सारे स्टेप को आप चेक करेंगे, और चेक करने के बाद फिर आप निष्कर्ष पाएंगे, और जो ज्ञान आपको मिला है, जो सॉल्यूशन आपका है वो अनडाउटफुल है, असंदिग्ध ज्ञान है, जैसे कि हम मैथ्स में प्राप्त होता है। तो यानी कुल मिलाकर यहां पर डेकार्ट ने फिलोसफी में मैथ्स के अप्रोच को आपका डालने का प्रयास किया है। और ये बात जान लें कि जब डेकार्ट ये कहते हैं कि सारे आइडियाज इनेंट हैं, जन्मजात हैं, तो आपके लिए जानना आवश्यक है कि जन्मजात पहले से बोलने का मतलब क्या है। तो हमारी बुद्धि में ये सारे आइडियाज, ये सारे प्रत्यय पहले से हैं। अगर ये पहले से हैं तो प्रश्न उठता है कि ये पहले से कौन डाला है? तो डेकार्ट इसका उत्तर देते हैं कि ये सारे प्रत्यय हमारे मन में, हमारी बुद्धि में जो दिया है वो है आपका कौन? ईश्वर। तो ईश्वर द्वारा प्रदत्त हैं ये सारे आइडियाज, सारे प्रत्ययों का जनक ईश्वर है जो हमें पहले से ही हमारी बुद्धि में इन प्रत्ययों को डाल देता है। तो हमारे माइंड में सारे प्रत्यय, सारे आइडिया पहले से हैं और वो हमें डाला है किसने? ईश्वर ने। यानी इसका मतलब डेकार्ट ईश्वर को स्वीकार करते हैं, राइट? और ईश्वर को ही वो मूल ज्ञान का स्रोत मानते हैं। और उनका ये मानना है कि जो सारे प्रत्यय हैं, सारे विज्ञान हैं, सारे आइडिया हैं, वो हमारे बुद्धि में वो डाले हैं किसने? ईश्वर ने। इसलिए हमें सब पता है। बस समय के साथ ये आइडियाज व्यक्त होते जाएंगे। जैसे जैसे आपकी बुद्धि का विकास होता जाएगा, आपके ये आइडियाज आपके अंदर में आते रहेंगे, पर वो सारे आइडियाज ईश्वर ने आपको जन्म से दे रखे हैं। तो ये था आपका रेने डेकार्ट और उनका मेथड ऑफ डाउट या सत्यता का परीक्षण, थ्योरी ऑफ वेरिफिकेशन है। और ये अब तक देखिए, ये कार्टेशियन मेथड कहलाता है। अगर आप मैथ्स पढ़े होंगे तो कार्टेशियन सिस्टम पढ़ा है, तो इसका नाम कार्टेशियन मेथड भी है या इसको हम लोग मेथड ऑफ डाउट कहते हैं। अब प्रश्न ये उठता है कि डेकार्ट ये कहता है कि हमें हर चीज पर क्या करना है? डाउट। हर चीज पर, किसी को भी एक्सेप्ट नहीं करना है। तो फिर यहां पर डेकार्ट से पूछा गया कि मिस्टर डेकार्ट, आप कहते हो कि हमें हर चीज पर डाउट करना है, तो इस आधार पर क्या आप स्वयं पर डाउट करेंगे? बात तो सही है। जब हर चीज पर डाउट करना है तो लोगों ने पूछा कि डेकार्ट क्या आप खुद पर करेंगे? तो इसका उत्तर डेकार्ट ने अपने ढंग से प्रस्तुत किया। डेकार्ट कहते हैं नहीं, मैं खुद पर संदेह नहीं करूंगा। तो डेकार्ट का उत्तर इसके लिए था नो। क्या आप स्वयं पर संदेह करेंगे?
तो इसका आंसर है नहीं, नो। डेकार्ट कहते हैं, अब वो दे रहे हैं आर्गुमेंट, तर्क कहते हैं इसको। वे कहते हैं कि यदि मान लिया जाए कि मैं खुद पर डाउट कर रहा हूं, तो खुद पर संदेह कर रहा हूं, तो एक संदेहकर्ता के रूप में, समझिएगा बात को, तो क्या कह रहे हो वो कहते हैं यदि मान लेता हूं कि मैं खुद पर संदेह कर रहा हूं, तो मैं संदेह कर रहा हूं, मैं संदेह करता हूं, तो अगर मैं संदेह करता हूं तो संदेहकर्ता के रूप में मेरी सिद्धि तो स्वयं हो गई, मुझे खुद को प्रूफ करने की जरूरत है ही नहीं। और अगर इस संदेह का निराकरण ढूंढना है तो इस संदेह का जो निराकरण है वो मैं ही करूंगा। भाई मैंने खुद पे डाउट किया तो उस डाउट का जो उत्तर होगा वो मैं खुद दूंगा। तो फाइनली मैं अपने डाउट को अपने ही द्वारा खंडित कर रहा हूं। तो जब मैं ही कर रहा हूं तो इस मैं की जो सत्ता है वो स्वयं सिद्ध हो गई, सेल्फ प्रूफ है, इसे सिद्ध करने की जरूरत नहीं है। तो दो रूप में कह रहे हैं, संदेह करना ही संदेहकर्ता को सिद्ध कर देता है, और यदि वो संदेह कर रहा है उस संदेह का निराकरण भी वो खुद करता है, तो निरा, निराकरणकर्ता के रूप में भी उसकी सत्ता क्या है, स्वयं सिद्ध है। और इसे एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझाने का प्रयास करेंगे डेकार्ट। डेकार्ट कहेंगे कि हर एक वस्तु पर, जिसको हम लोग द्रव्य कहते हैं, ठीक है, इसमें सब आ जाएंगे, कॉन्शियस एंड अनकॉन्शियस दोनों। तो डेकार्ट कहते हैं कि हर वस्तु में कुछ मूल गुण होते हैं, कुछ मेन कैरेक्टर्स होते हैं, ठीक है। जैसे रोज है, गुलाब का फूल, और उसकी खुशबू, उसका गंध, स्मेल। तो गुलाब का फूल है तो उसका एक आवश्यक गुण है, वो है आपका गंध, मूल गुण है वो, इसेंशियल प्रॉपर्टी है वो, और आप इन दोनों को अलग नहीं कर सकते। महकना उस रोज का एक मूल गुण है, इसको आप उससे अलग नहीं कर सकते। जैसे गुलाब रेड कलर का है तो ये रेड होना उस गुलाब का मूल गुण है, आप उसको और लाल को अलग नहीं कर सकते। तो ये इस गुलाब का मूल गुण हुआ, जो आप उस गुलाब से उसको अलग नहीं कर सकते, उसकी पहचान है वो, आइडेंटिफाई। ऐसे ही सेम डेकार्ट कहते हैं कि बिल्कुल इसी भांति विचार करना एक विचारक का, तो विचार करना एक विचारक का मूल गुण है। आप विचारक है, इसका मतलब उसका मूल गुण है कि विचार करना। आप विचार को विचारक से अलग नहीं कर सकते। Thinking and the thinker same है। वो थिंकर है, वो थिंकिंग करता है, इसीलिए वो थिंकर है। यानी सोचना ही उसकी सत्ता को सिद्ध करता है। तो वो थिंक कर रहा है, इसलिए वो थिंकर है। तो I think therefore I am. समझेगा, विचार करना विचारक का गुण है। अगर हम ये कहते हैं कि समथिंग व्यक्ति है वो विचार कर रहा है, थिंक कर रहा है, इसका मतलब उसकी सत्ता सिद्ध है, क्योंकि आप विचार और विचारक को अलग नहीं कर सकते। इसलिए इस संदर्भ में फिर डेकार्ट ने उत्तर दिया कि I think therefore I am. मैं सोचता हूं और सोचना विचार करना वो एक विचारक का मूल गुण है, इसलिए वो कहता है कि मैं सोचता हूं। तो ऐसा कहना कि मैं सोचता हूं, ये कथन ही मेरी सत्ता को सिद्ध कर देता है, इसलिए मैं हूं। ये इसका लैटिन वर्ड था कॉगिटो एर्गो सम, मैं सोचता हूं इसलिए मैं हूं, I think therefore I am. तो ये आपके प्रश्न का उत्तर हो गया। तो इस प्रकार आप चाहें तो इसका उत्तर लिख सकते हैं, जो बहुत ही इजी भाषा में समझाने का मैंने प्रयास किया था। Thank you.